स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आइए हम लोग पहले एनालिसिस कर लेते हैं अपनी प्रीवियस ट्रेड का और उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए मैंने किस स्टॉक को चुना है। हमारा स्टॉक था सिप्ला का, इसे बाय करना था नौ सौ सत्तावन पर और शॉर्ट सेल करना था 941 पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, सिप्ला ओपन हुआ था नौ सौ सैंतीस पॉइंट आठ पर और इसने हाई मारा नौ सौ छियालीस पॉइंट तीन पाँच का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक में आपको बाय करने का मौका नहीं मिला होगा क्योंकि यह स्टॉक अपने बाय वाले पॉइंट पर नहीं पहुंच पाया था, लेकिन आपको इस स्टॉक में शॉर्ट सेल करने का अवश्य ही मौका मिला होगा। आपको इस स्टॉक को शॉर्ट सेल करना था 941 पर और आपका पहला टारगेट 937, दूसरा टारगेट 933 का था। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस स्टॉक ने लो मारा था 925 का। तो दोस्तों इस तरह से इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल साइड के दोनों टारगेट्स को अचीव किया और एक बहुत अच्छी ट्रेड साबित हुई। उम्मीद करता हूं कि इस स्टॉक में आप सभी लोगों ने प्रॉफिट बुक किया होगा। आइए अब हम लोग देख लेते हैं कि कल के लिए मैंने किस स्टॉक को चुना है। कल का हमारा intraday का स्टॉक रहेगा गुजरात गैस लिमिटेड का। इसके पहले भी हम कई बार इस स्टॉक में ट्रेड डाल चुके हैं, तो इस स्टॉक ने हमें प्रॉफिट की, किया है। तो आगे भी उम्मीद करते हैं कि कल भी ये ट्रेड हमें निश्चित तौर पर प्रॉफिट देगी। आप इसे बाय कर सकते हैं 520 पर, पहला टारगेट 523 का, दूसरा टारगेट 529 का। अगर यही नीचे गिरना शुरू होता है तो इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं 510 पर, पहला टारगेट 507 का, दूसरा टारगेट 501 का और इस स्टॉक में स्टॉप लॉस रहेगा 4 पॉइंट का। तो दोस्तों कल की हमारी intraday की ट्रेड गुजरात गैस लिमिटेड का, इसे बाय करेंगे 520 पर, शॉर्ट सेल करेंगे 510 पर, स्टॉप लॉस 4 पॉइंट। अच्छे से ट्रेड डालिए, स्टॉप लॉस को ज़रूर लगाइए, बिना स्टॉप लॉस के अपनी ट्रेड को मत रखिए। और जैसे टारगेट वन अचीव हो जाए आप अपनी स्टॉप लॉस को ट्रेल करिए और आगे के लिए वेट करते रहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। कल आप सभी से फिर मुलाकात होगी इसी समय पर, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।